टॉयलेट का साइज़ भी आप देख रहे हैं, बाथरूम का साइज़ भी आप देख रहे हैं। स्टेयरकेस से बाहर भी निकल सकते हैं यहाँ पर स्टेप उतर के, और वहाँ से अंदर भी आ सकते हैं। मतलब स्टेयरकेस जो है काफ़ी यूज़फुल रहेगी। बना लेते हैं एलिवेशन तो। नमस्कार दोस्तों, D K three home design में आपका फिर से एक बार स्वागत करता हूँ। आप जानते ही हैं मेरा नाम D K LONKAR है और मैं आपके लिए नए नए प्लान्स, नए नए डिजाइन और उसी के साथ साथ में होम डिज़ाइन के बारे में हर तरह की जानकारी इस चैनल पर लाने की कोशिश करते रहता हूँ। तो आज का प्लान जो है thirty feet by fifty three feet का है और चार बेडरूम का प्लान है। काफ़ी अच्छा और बेहतरीन सा प्लान है। पूरा डिटेल में समझाऊंगा, इसका एलिवेशन भी मैं आपको बताऊंगा। एलिवेशन मतलब उसका जो फ्रंट डिज़ाइन रहेगा वो किस टाइप में आएगा वो भी मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। उसके कुछ कलर ऑप्शन भी मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो लास्ट तक वीडियो के साथ बने रहिए क्योंकि काफ़ी अच्छा और बेहतरीन सा और अलग टाइप का प्लान है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। प्लान के कॉलम पोजीशन तो हमने आपको बता ही दिए हैं। उसके बाद में आउटर वॉल जो है हम फटाफट से बना लेते हैं। आउटर वॉल जो हमारी नौ इंच की रहेगी और इनर वॉल जो हमारी चार इंच की रहेगी, ठीक है। मतलब बाहर की दीवारें जो रहती है हमारी वो नौ इंच की रहती है और अंदर की जो दीवारें हमने ली है वो चार इंच की ली है। तो हम फटाफट से दीवारें बना लेते हैं और उसके बाद में इसका जो है पूरे पूरे जो है डायमेंशन भी आपको बताऊँगा। और पूरा प्लान जो है thirty feet by fifty three feet में ये जो है पूरा पूरा जो है बनाया गया है। लेकिन इसके अलावा जो है आपको याद रखना है कि इसके अलावा जो है आपको आजू बाजू में एक्स्ट्रा जगह छोड़ना पड़ेगी वेंटिलेशन के हिसाब से, ठीक है। मतलब प्लॉट का साइज़ आपको बड़ा चाहिए thirty feet by fifty three feet से, लेकिन तीस फीट बाय पैंतीस फीट, तीस फीट बाय तिरपन फीट में ये जो है पूरा पूरा जो है कंस्ट्रक्शन कंप्लीट हो जाएगा। इसके अलावा जो है एक्स्ट्रा जगह आपको वेंटिलेशन के लिए छोड़ना पड़ेगी। वेंटिलेशन मतलब आपको जो विंडोज़ वगैरह देना होते हैं तो अपनी जगह में देने होते हैं और जो साइड में जो जगह छोड़नी होती है वो भी अपनी ही चाहिए, ठीक है। तो इसके हिसाब से ये जो है वेंटिलेशन के लिए हमको एक्स्ट्रा जगह छोड़ना पड़ेगी चारों साइड में। फ्रंट साइड में तो हमारा रोड है, कोई बात नहीं, लेकिन बाकी तीनों साइड जो है जगह छोड़ना पड़ेगी, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर ये स्टेयरकेस है। स्टेयरकेस जो है अंदर से और बाहर से दोनों तरफ से यूज़ कर सकते हैं, इस टाइप में बनाए गए हैं। तो चलिए यहाँ तक आप हमारा जो है कंस्ट्रक्शन जो है ये जो पूरा जो है कंप्लीट हो चुका है। इस टाइप में हमारी जो है दीवारें रहेगी, आप देख सकते हैं। इसको डायमेंशन मैं आपको बता दूंगा। चलिए डायमेंशन डाल देते हैं, फिर डिटेल में समझ लेते हैं इस प्लान को। काफ़ी अच्छा बेहतरीन सा प्लान है। स्टेयरकेस बाहर से भी यूज़ कर सकते हैं, अंदर से भी यूज़ कर सकते हैं। मतलब ऊपर की मंजिल किराए के हिसाब से देना हो तो कोई दिक्कत नहीं है, स्टेयरकेस काफ़ी यूज़फुल रहेगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दो साइड में स्टेप बताए गए हैं और यहाँ से हम एंट्री करेंगे हमारे वरांडे पे। और ये जो वरांडा है आठ फीट बाय चौदह फीट का है। यहाँ पर चेयर्स वगैरह डाल के बैठ सकते हैं। बाकी जो है पार्किंग का एरिया जो है एक्स्ट्रा छोड़ना पड़ेगा, पार्किंग के लिए कोई जगह नहीं छोड़ी गई है। उसके बाद में यहाँ पर मेन डोर बताया गया है, मेन डोर से एंट्री करेंगे हमारे लिविंग हॉल में। लिविंग हॉल का साइज़ आप देख सकते हैं अठारह फीट बाय तेरह फीट दो इंच का है, मतलब काफ़ी बड़ा साइज़ है, eighteen feet by thirteen feet two inch का। और इसमें जो है सोफ़ा सेट और टीवी यूनिट का जो है एडजस्टमेंट किस टाइप में रहेगा वो भी हमने बताने की कोशिश की है। अब ये रहा हमारा फर्स्ट वाला बेडरूम है। अब ये फर्स्ट वाला बेडरूम जो है ग्यारह फीट आठ इंच बाई चौदह फीट छः इंच का है। ये भी काफ़ी बढ़िया साइज़ है। इसमें भी आप देख सकते हैं बेड की पोजीशन, टीवी यूनिट की पोजीशन, वार्डरोब की पोजीशन हमने बताने की कोशिश की है। अब आगे बढ़ते हैं। देखिए यहाँ पर लिविंग हॉल पर फिर से वापस आते हैं लिविंग हॉल में, और यहाँ पर एक आर्च रहेगा। आर्च जो है, आर्च मतलब यहाँ पर जो है हम कोई भी डोर नहीं डालते हैं, एक बड़ा सा आर्च रखते हैं और डिज़ाइन जो है हम बना लेते हैं वहाँ पर। तो यहाँ से हम एंट्री करेंगे किचन में। देखिए आठ फीट बाय चौदह फीट छः इंच का जो है हमको किचन का साइज़ मिलता है। और किचन को आप देख सकते हैं एक डोर भी आपको नज़र आ जाएगा उस कॉर्नर में। वो डोर से वॉश एरिया की तरफ जाता है, ये वहाँ से हम वॉश एरिया यूज़ कर सकते हैं। ये वॉश एरिया जो रहेगा ओपन डक्ट रहेगा, मतलब ओटीएस रहेगा, ठीक है। वहाँ पर हम स्लैब नहीं डालेंगे, यहाँ से हमारे पाइप ऊपर के जो टॉयलेट बाथरूम के जो पाइप्स वगैरह जो है वो नीचे चल जाएंगे, ठीक है। तो इसके हिसाब से ये जो है डक्ट छोड़ा जाता है। तो यहाँ पर ये डक्ट रहेगा और ऊपर यहाँ पर स्लैब नहीं रहेगा, ठीक है। डक्ट जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि लेफ्ट साइड में अगर आपके प्लॉट में जगह नहीं भी है तो कोई दिक्कत नहीं है, ये जो है डक्ट आप छोड़ के उस साइड की जगह एडजस्ट कर सकते हैं। बीच में जो टॉयलेट बाथरूम हमको मिल रहा है, जनरल टॉयलेट बाथरूम है। टॉयलेट का साइज़ भी आप देख रहे हैं, बाथरूम का साइज़ भी आप देख रहे हैं। और इनको वेंटिलेशन जो है पीछे की साइड में मिलता है, जो डक्ट छोड़ा गया है वहाँ पे, क्योंकि इस साइड में हमने प्लॉट का जो है कोई भी जगह नहीं छोड़ी है, ठीक है। इस साइड में देखिए पीछे जो है टॉयलेट और बाथरूम की जो पीछे की साइड है वहाँ पर आपकी जगह नहीं भी रही तो भी दिक्कत नहीं है, ये प्लान आपके प्लॉट पर परफेक्ट बैठ सकता है। इस हिसाब से ये प्लान आपको खा, खाली पीछे और राइट साइड में जगह छोड़ना पड़ेगी। देखिए अब फिर से वापस आते हैं यहाँ पर, और यहाँ से हम देख सकते हैं राइट साइड में स्टेयरकेस हमको मिलती है ऊपर के फ्लोर पर जाने के लिए, मतलब हमारी सीढ़ी चार फीट विड्थ है उसकी स्टेयरकेस की, मतलब काफ़ी चौड़ी स्टेयर्स रहेगी हमारी। वैसे तो रेगुलर साइज जो है तीन फीट रहती है, लेकिन यहाँ पर चार फीट दिया है क्योंकि प्लॉट भी बड़ा है और फैमिली मेम्बर भी ज़्यादा है रहेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं स्टेयरकेस से बाहर भी निकल सकते हैं, यहाँ पर स्टेप उतर के, और वहाँ से अंदर भी आ सकते हैं। मतलब स्टेयरकेस जो है काफ़ी यूज़फुल रहेगी, बाहर से देख सकते हैं आप, बाहर से भी आप अंदर आ सकते हैं और अंदर से भी स्टेयरकेस यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। मतलब ऊपर की मंजिल किराए के हिसाब से देना हो तो ये आने वाले जो रहेंगे वो बाहर से आएंगे। आगे बढ़ते देखिए हमारा जो है सेकंड वाला बेडरूम है। अब ये सेकंड वाला जो बेडरूम है हमारा वो पंद्रह फीट नौ इंच बाई तेरह फीट सात इंच का है। वो काफ़ी बढ़िया साइज़ है, पंद्रह फीट नौ इंच बाई तेरह फीट सात इंच में, मतलब यहाँ पे बेड आराम से एक कॉर्नर में बैठ जाएगा और टीवी यूनिट भी, फर्नीचर भी, बहुत सारा सामान यहाँ पर बैठ सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये एक मास्टर बेडरूम है हमारा।
मतलब फैमिली के जो मेन मेंबर रहेंगे उनका बेडरूम है। चलिए सेकंड वाला बेडरूम तो हो गया। अब ये थर्ड वाला बेडरूम है, छोटा बेडरूम है। छोटा मतलब काफ़ी अच्छा साइज़ है, लेकिन बाकी के बेडरूम के कंपेयर में ये छोटा है। साढ़े दस फीट बाय दस फीट नौ इंच का जो है इसका साइज़ मिलता है और यहाँ पर उसको विंडो मिलता है। बेड बेड भी आप देख सकते हैं, बेड का पोजीशन भी हमने बताने की कोशिश की है। अब ये हो गया हमारे तीन बेडरूम। अब ये चौथा बेडरूम है हमारा, बारह फीट बाय चौदह फीट छः इंच का इसका साइज़ है। इसका भी साइज़ काफ़ी बढ़िया है, ठीक है। बारह फीट बाय चौदह फीट छः इंच का। इसको में भी आप देख सकते हैं बेड, टीवी यूनिट और यहाँ पर विंडो वगैरह बता दिया है। तो आप देख सकते हैं कुल मिलाकर thirty feet by fifty three feet में ये जो है पूरा पूरा जो है कंस्ट्रक्शन बनेगा। इसके अलावा जो है आजू बाजू में हमको एक्स्ट्रा जगह छोड़ना पड़ेगी। लेफ्ट साइड में कोई भी जगह नहीं छोड़ी तो भी कोई दिक्कत नहीं है, खाली बैक साइड और फ्रंट साइड में और लेफ्ट साइड में आपको जगह छोड़ना पड़ेगी। तो इस टाइप में आप देख सकते हैं ये पूरा पूरा जो है मॉडल हमारा कंप्लीट हो चुका है और इस टाइप में इसके विंडोज़ वगैरह है। आप देख सकते हैं ये जो है जब स्लैब आपका गिरेगा तो इस टाइप में ये जो है पूरा पूरा जो है कंस्ट्रक्शन कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। स्लैब लेवल तक है। अब इसका एलिवेशन भी बना लेते हैं। एलिवेशन तो काफ़ी अच्छा बनाया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो है हमारा एलिवेशन रहेगा, ठीक है। मतलब इस टाइप में ये जो है पूरा पूरा जो है डिज़ाइन रहेगा। इस टाइप में हमारी बालकनीज रहेगी। ऊपर आप देख सकते हैं राइट साइड में रोड है, प्लाट में बताया गया है। अगर आपके प्लाट में रोड नहीं है तो आपको एक्स्ट्रा जगह छोड़ना पड़ेगी इस साइड में, राइट साइड में। तो आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छा और बेहतरीन सा ये पूरा पूरा जो है घर दिख रहा है, ठीक है। अगर आपको अच्छा लगा घर तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए। और चलिए अब ये इसके कलर ऑप्शन भी देखना बाकी है, तो इसके कलर ऑप्शन देख लेते हैं फास्ट में। लास्ट में आपको तीनों कलर ऑप्शन दिखा देता हूँ। ये मॉडल जो है आपको पसंद आया होगा, कलर ऑप्शन भी आपको पसंद आएंगे और वीडियो भी पसंद आया होगा तो लाइक ज़रूर कीजिए और शेयर भी ज़रूर कीजिए, किसी की मदद हो सकती है आपके शेयर से। अभी तक चैनल को Subscribe नहीं किया तो Subscribe ज़रूर कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर लाख हज़ारों की तादाद में प्लान्स और डिज़ाइंस आपको मिल जाएंगे। ऑलरेडी हमने डाल रखे हैं बहुत सारे प्लान्स और हर टाइप के प्लान्स हमने इस चैनल पर डाल रखे हैं। तो वीडियो को लाइक, चैनल को Subscribe ज़रूर कर लीजिए और वीडियो को आपने इस लास्ट तक देखा इसलिए आपको आपका बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं, धन्यवाद।